अलो दोस्तों दोस्तों मैं हूं वी टैप व्लॉगर और इस व्लॉग में मैं आपको लेगे चलूँगा चंडीगड और जब दो तीन चीज़े आती हैं दिसे सुपना लेक दोश गार्डन वॉग गार्डन तो अभी मैं निकलूंगा और निकलने के बाद उतल एग दिन का ट तो दोस्तों हम यह निकल चुके हैं चंडीगड के लिए और देली से लगबग 5-6 गंटे में लगेंगे अगर जाम नहीं मिला तो तो यह एक जिल्मिल ढावा आप देख रहे होंगे यहां पर हम लंच करेंगे और उसके बाद फिर आगे का सफ़ताय करेंगे तो दोस्तों चंडीगड में एंट्री कर चुके हैं तो दोस्तों पहले हम आ गए हैं रोग गार्डन और यह बोर्ड आप ने देखा इस पर साधी डिटेल लिखी हुई है कि समल का टाइम है सुबह नौबे से 7 वे तक और इंटर में हो जाता है सुबह नौबे से 6 वे तक और यहां की जो टिकेट है वो बड़ों के लिए 30 रुपे है और बच्चों के लिए 10 रुपे है और इसकी खूब शूरती आप यहां देख सकते हैं अगर मैं पूरा एडिय कवर करता तो बहुत टाइम लग जाता तो इसलिए मैंने थोड़े पिक ले लिए हैं और यह पिक्स आप देख सकते हैं यहां पर दोस्तों यहां का डॉल मुजियम और यहां पर जब आप जाएंगे तो आपको अलग अलग राज्या की संस्कृति और गाओं के कुछ ऐसी देखने को मिलेंगी कि जो आपने पहले शायद ही देखी हों अगर आप गाओं में गए हों कि जैसे आटा चक्की चर्खे पानी लाते हुए लोग चौपाल बजासे लोग बैठते थे वो गाए भैंस इनकी मतलब मूरतियां जो मूरतियां तो नहीं कह सकते हैं डॉल टाइ आपको दिखाई देंगी और जैसे गाओं में घर होते थे अक्सर ऐसे आपको दिवारें और यह सब फील कराएंगी आप सामने देख सकते हैं आपको देख सकते हैं दोस्तों यह जो रॉक गार्डन है यह लगबग 18 साल में बना था और चालिस एकड में फैरा हुआ है तो नेट्चंद जी का नाम आपने शुदू में बोर्ड पर देखा होगा उन्होंने इसको बनाया था और यह कप प्लेट जो हमारी घर से वेश्टीरे निकलती है खाली ब चलते हैं चलिए अब चलते हैं सुकना लेक की तरफ कर दोस्तों यह सुकना लेक हम पहुंच चुके हैं यह सामने आप देख सकते हैं लेकिन टाइम लगबग 6 बजे का हो गया है तो अब आगे यह परमिशन नहीं देते और जो बीजन होते हैं पानी के वो भी वापिस आ ज अब चलते हैं जो लोग नेचर के करीब रहना चाहते हैं तो यह जगह उनके लिए एकदम स्वर्ग है तो आके यहां enjoy कर सकते हैं दोस्तो टाइम की कमी की वजए से मैं आपको इस वीडियो में स्विफ दो ही location दिखा पाया तो सुबह मैं निकलूंगा यहां से शिमला के लिए और देखिंगे वहाँ पर हमें क्या क्या देखने को मिलता है तो चलिए चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye